मध्य प्रदेश में प्याज की कम कीमतों ने किसानों के आंखों में आंसू ला दिए हैं। दाम कम मिलने की वजह से खेतों की लागत तो छोड़िए, ट्रांसपोर्ट का खर्च भी नहीं निकल रहा। शाजापुर मंडी में किसान को 300 किलो प्याज के मात्र दो रुपए मिले हैं। इस पर विपक्ष ने प्रदेश सरकार को घेरने की कोशिश भी की है। दरअसल देवास जिले में ग्राम बुदानी के रहने वाले किसान बाईस सितंबर को छह कट्टे प्याज बेचने के लिए शाजापुर मंडी पहुंचे। उनके पास टोटल 300 किलो प्याज था। मंडी व्यापारी ने 80 पैसे से सवा रुपये प्रति किलो के हिसाब से ये प्याज खरीदा। इस बिक्री की कुल कीमत 330 रुपये बनी, लेकिन ट्रांसपोर्ट और तुलवाई का खर्च निकालने के बाद किसानों को सिर्फ दो रुपये ही मिले। शाजापुर के प्याज व्यापारियों ने बताया कि किसानों के प्याज की क्वालिटी ठीक नहीं थी, बावजूद इसके 80 पैसे से सवा रुपये किलो तक उसकी प्याज खरीदी गई है। मध्य प्रदेश की मंडियों में अच्छी प्याज 11 से 12 रुपए किलो तक खरीदी जा रही है, जबकि मीडियम क्वालिटी की प्याज 5 से 10 रुपए और वहीं सबसे खराब क्वालिटी का प्याज चार रुपए के से कम कीमत पर खरीदा जा रहा है। गौरतलब है कि आमजन को प्याज 20 से 25 रुपए में मिल रही है, जबकि किसानों से व्यापारियों द्वारा कम कीमत में खरीदा जा रहा है, जो कि एक चिंता का विषय है। Bureau report, market times TV.